नमस्कार, sm news में आप सभी का स्वागत है। मैं सरिता कुमार और आप देख रहे हैं sm news. आज हमारे साथ हैं Adv. I R Singh ji, जो कि बहुजन समाज के बहुत बड़े एक्टिविस्ट हैं और बहुजन समाज को जागरूक करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। पहले तो मैं इनका धन्यवाद करना चाहूँगी। धन्यवाद सर आपका।
आपका भी और आपके चैनल का भी बहुत बहुत धन्यवाद।
आज हम इनसे पूछना चाहेंगे, कहते हैं कि gautam buddha को बरगद के पेड़ के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। ये पेड़ के नीचे ज्ञान प्राप्त करना ईश्वर का चमत्कार था या उनके खुद के कर्म?
जो बुद्ध को परम ज्ञान उपलब्ध हुआ, जो आ, उनको इनलाइटमेंट हुआ, आप सभी जानते हैं कि बुद्ध को पूर्णमासी के दिन ही उनका जन्मदिन हुआ था, जन्म हुआ था। पूर्णमासी के दिन ही उन्होंने सुजाता की खीर खाने के बाद उनको परम ज्ञान उपलब्ध हुआ और पूर्णमासी के दिन ही उनका जीवन, उनका महापरिनिर्वाण हुआ। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब हम विज्ञान की प्रयोगशाला में जाते हैं, विज्ञान की हम प्रयोगशाला में जाते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि एक टेस्ट ट्यूब में एक केमिकल डालते हैं, उससे एक्सपेरिमेंट करते हैं और एक्सपेरिमेंट आफ्टर दी एक्सपेरिमेंट जो लेबोरेटरीज में देखा जाता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, मान लो कोई बालों के लिए कोई, आ, कोई शैम्पू बनना है तो उसे पहले आप किसी एनिमल्स पे भी यूज़ करते हैं, चाहे मंकी पे चाहे डॉग पे, और आप उसके बाद देखते हैं कि हाँ ये मानव के लिए वो है। तो बुद्ध ने अपने through out after the experiment और आफ्टर एक्सपेरिमेंट जो सच को पाया, जो ट्रुथ को पाया, जो सच्चाई को पाया और मानव कल्याण के लिए जो पाया, उन्होंने थ्रू एक्सपेरिमेंट बताया। उसमें ईश्वर का, आत्मा का या किसी का भी को, कोई रोल नहीं था। बुद्ध ने एक्सपेरिमेंट आफ्टर एक्सपेरिमेंट जो ये सच पाया है या ट्रुथ पाया है, उसका महत्व bauddha dharma है। उसमें ईश्वर की कोई कृपा नहीं है, ईश्वर का कोई लेना देना नहीं है। और उन्होंने बहुत थिंकिंग करने के बाद, थिंकिंग आफ्टर थिंकिंग, उन्होंने सच्चाई को पाया और ये पाने के बाद ये महसूस करा कि सच्चाई ये है, ये कल्याण है। और एक दिन वो जेतवन में कुछ आनंद को कुछ सूखे पत्ते उठा उठाकर बताते कि आनंद, मैंने जेतवन में कुछ ही पत्तों को उठाया और वो भी सूखे हुए को उठाया है, जो हरे हैं कल को पीले पड़ेंगे, सूख जाएंगे। इसलिए दुनिया में जो ये अपने कल्याणकारी भावना है उनकी, जो कल्याण की बात है, केवल वो कल्याण की बात के ही मैंने सिद्धांत लोगों को बताए। वैसे मुझे दुनिया में बहुत असीम ज्ञान है, बहुत मुझे परम ज्ञान उपलब्ध है। तो इसलिए जो बुद्ध ने मनुष्य के बारे में बताया, जब वो सुजाता की खीर खाते हैं, खीर खाने के बाद वो उस पात्र को नदी में बहाते हैं कि अगर मुझे कोई परम ज्ञान उपलब्ध चीज़ हुई है तो मेरा पात्र धारा के के विपरीत बहना चाहिए। तो एक साहित्यिक भाषा को कहने के लिए उन्होंने ये बताया है कि भाई मेरा पात्र धारा के विपरीत बहना चाहिए। सच्चाई ये है कि मुझे जो परम ज्ञान उपलब्ध हुआ है, ये अंधविश्वास या ये, ये जो सुपरस्टिशंस हैं या समाज के अंदर जो ये कुष्ठ रोग या, या ये, ये मूर्खता की चीज़ें चल रही हैं, तो ये ऐसे मनुष्य को खा रही हैं जैसे दीमक लकड़ी को खाती है। तो मुझे जो परम ज्ञान उपलब्ध नाम की कोई चीज़ हुई है, तो क्या मेरा ये पात्र धारक विपरीत बहेगा? कहने का अर्थ उसका साहित्यिक भाषा में यह है कि जो मुझे परम ज्ञान नाम की उपलब्ध कोई चीज़ हुई है, तो मैं ये जानना चाहता हूँ क्या ये चीज़ें मुझे क्या ये चीज़ें मुझे जो है, मेरा मनुष्य मेरे धर्म को जो मुझे ज्ञान की बात हुई है, क्या इसको अपनाएंगे? तो बुद्ध का जो पात्र था वो धारा के विपरीत बहने लगा। जो इस संसार में अंधविश्वास चल रहे थे, बुद्ध ने उनको ख़त्म करके और लोगों को कल्याण की तरफ, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय की तरफ लेकर आए, तो बुद्ध का धर्म फैलने लगा। बुद्ध का पात्र धारा के विपरीत बहने लगा। इसलिए बौद्ध ने चतुर्मुखी विकास की बात कही। बौद्ध को ईश्वर का या आत्मा की बैसाखियों का कोई ज़रूरत नहीं है। जो धर्म, जो धर्म सच्चाई पर टिका नहीं होता वह ईश्वर और अंधविश्वासों का सहारा लेता है। बौद्ध धर्म एक 24 कैरेट सोने की तरह है, एक नगद धर्म है, एक वैज्ञानिक धर्म है। इसे ईश्वर की, आत्मा की, परमात्मा की, स्वर्ग या नर्क की, या एक आत्मा एक शर्म एक शरीर से दूसरे में जाती है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये अंधविश्वासी धर्मों के लिए है। जो मनुष्य में असमानता फैलाते हैं वो ईश्वर आत्मा का, का प्रयोग करते हैं। बुद्ध का धर्म वैज्ञानिक धर्म है और कोई भी इसे परख सकता है। ये एक नग, नया धर्म, नया, आ, नगद धर्म है और बुद्ध का धर्म विज्ञान से नहीं जड़ता। उन्होंने सच्चाई लोगों की बहुत सोचने के बाद बताई। और एल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा है कि जो भविष्य का, विश्व का धर्म होगा, कॉस्मिक रिलीजन होगा, बौद्ध धर्म होगा, क्योंकि वो विज्ञान के अनुरूप है। और, और एक बहुत बड़े एच जी वेल्स इतिहासकार हैं वर्ल्ड के, उन्होंने बुद्ध को कहा he is a godless, is a god like. देखने में बुद्ध साक्षात ईश्वर लिखते हैं, लेकिन उनके जो सिद्धांत हैं वो, वो जो है बिल्कुल, अ, उनसे बड़ा कोई नास्तिक इस धरती पैदा नहीं हुआ। वो मनुष्य को नहीं बांधना चाहते कि भाई आत्मा से या उससे, वो कहते हैं अपनी आंखें खुद देखो, अपने पैरों पे चलना सीखो। इसलिए मानवता को जिन ऊंचाइयों पर बौद्ध धर्म ले गया, कोई दुनिया का दूसरा धर्म नहीं ले जा सकता। इसलिए बौद्ध के धर्म फैलने में या उनको ज्ञान प्राप्त करने में ईश्वर आत्मा का कोई रोल नहीं है। और वो हमेशा आत्मा विरोधी रहे, ईश्वर विरोधी रहे और ब्रह्म विरोधी रहे।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।